पुतिन ने कीव पर अब तक की सबसे खतनाक बंबारी की है पुतिन ने ड्रोन का इस्तमाल किया है पुतिन ने क्रूज मिसाइल भी पाल की है ये सब पुतिन ने इसलिए किया क्योंकि उन्हें जलन्सकी के पास बहुत ही खतनाक खत्यार के बारे में पता चल गया अब पोटेंट इन हमलों के जर्ये देखना ये चाहते हैं कि जलंस्की का जवाब आखिर कैसे होगा जो लोग महायुद में रूस की हार की भविश्यवानी कर रहे हैं उन्हें कियू पर अटेक की नई तजवीर जरूर देखनी चाहिए कियू के खिले को जलंस्की के बंकर समय टार्गेट किया जा रहा है कियू को का ब्रिस्तान में बदलने के लिए रातों दिन हमले हो रहे हैं जिन्होंने पकमूत के विनाश की तजवीरे देखी हैं जिन्हें कियू पर हमले की रफ्ता उसकी पोर्स समझ में आएगी तो अच्छमभे में पढ़ जाएंगे पुतिन योक्रेन के संपूर्ण नाश की कैसी स्क्रिप्ट तयार किये बैठें जिन लोगों के दिमाग में ये बात चल रही है कि पुतिन नैटो के हथियारों के सामने कमजोर पड़ रहे हैं उन्हें कीव पर हमले की इंसाइड स्टोरी समझनी चाहिए क्योंकि ये हमला सिर्फ कीव को जलाने के लिए नहीं किया गया ये हमला जैलन्सकी के मिसाइल गोदाम को खाली करने के लिए भी किया गया है कीव पर अब तक का सबसे बड़ा हमला हुआ है 15 महीनों के युद्ध में कियू पर इतना बड़ा हमला नहीं हुआ था योकरेन का दावा है कि उसकी सेना ने रूस के कम से कम 40 ड्रोन एक रात में मार गिराए सोचिए, एक रात में कियू पर पुतिन ने कितने ड्रोन हमले किये होंगे रूस की सरकार में इसका कोई सरकारी आंख्रा जारी नहीं किया है लेकिन कीव पर ताजा हमले बता रहे हैं कि बगमूत की जीत के बाद रूस के जनरलों में नया जोश भर गया है इतना कि सीधे कीव को ही उड़ा कर जेलन्सकी को घुटने के बल चलने के लिए मजबूर कर देना चाहते हैं एक व्यत्ती की मौत हो गई और तीन जक्मी है कियू के मेर विटाली क्लिट्सको के मताबे विस फोटो ने योकरेन की राजधानी को हिला कर रख दिया है जानकारी सपष्ट की जा रही है विवरन बाग में क्षत्र में विमान रोधी रक्षा काम कर रही है वहन लक्ष कम किये गए है आपको याद होगा कि युद्ध के शुरवाती दौर में यानि पिछले साल मार्च के शुरू होते ही कियू को किस तरह से रूस की आर्मी ने गेर लिया था खुंखार चेचन कमांडर रमजान कादिरफ की आर्मी ने कियू की कील हिला दी थी लेकिन योक्रेन की आजादी के प्रधी कियू की चूल नहीं हिला सके और रूस की आर्मी पूर्वी योक्रेन की ओर कूच कर गई अब एक बार फिर से कियू पर हमले हो रहे है सबरदस्त इतने घातक कि जब तक कियू में तैनात अमेरिका वाला NTR डिफरंट सिस्टम एक्टिवेट हो तब तक कियू की जमीन बारूद से दुआ दुआ हो जाती है तस्फीरें आपकी स्क्रीन पर है डॉनेस, खेरसोन, लोहांस, सोलेदार, अब दीविका, पक्तमूर रूस की सेना एक साथ कई मोर्चे पर भीशन जंग लड़ रही है लेकिन कियू के पास रूस की आर्मी का अभी कोई घेरा नहीं है कियू को गिराने के लिए पुतिन इस स्वक्त सिर्फ मैसाइलों और ड्रोन का इस्तिमाल कर रहे है इसका कारण आपको डीटेल में दिखाएंगे लेकिन उसके पहले रूस के राश्रपती व्लादिमेर पुतिन को आपको जरूर सुनना चाहिए पुतिन के ताजा वायान में महा युद के आगे की तजवीर दिखती है पुतिन के रहे है पुतिन के पुतिन के रहे है हमने मामला एक दम क्लियर देख रहा है कि जहां जितने हतियार खर्च करने पड़े कीव का किला द्वस्त करना है और वो भी जल्दी करना है लेहाजा 15 महीनों में सबसे भायानक हमला की उपर होता है और इस हमले के लिए रणनीती के तहट सुखोई फाइटर जेट्स का इस्तिमाल नहीं होता ड्रोन का इस्तिमाल किया जा रहा है इसका जवाब ग्राफिक्स के जरिये समझे अगर हम एक ड्रोन की कीमत 1000 डॉलर, 80,000 मानेंगे तो 10,000 ड्रोन की कुल कीमत 10 मिलियन डॉलर यानि लगभग 83 करोड ही होगी यह आखड़ा अभी भी रूस के 135 फाइटर जेट से कम है इस फाइटर जेट की कीमत 85 मिलियन डॉलर से अधिक है ड्रोन का इस्तिमाल करने के पीछे रूस की रणनीती है कि कम दाम के हथियार से योक्रेन का कीमती हथियार यानि मिसाइल नश्ट किया जाए रूस ही नहीं योक्रेन भी यही स्टेटजी अपना रहा है पिक्चर क्लियर है कि युद्ध लो बजट चल रहा है ब्रेटन थिंक टैंक की रिपोर्ट बताती है कि रूस हर महीने योक्रेन के 10,000 ब्रोन को अपनी इलेक्ट्रोनिक टेक्नीक से जिसे रुशियन इलेक्ट्रोनिक जैमिंग कहते हैं उससे मार गिरा रहा है इस रिपोर्ट में बताया गया है कि रूस की सेनाओं ने हर 10 किलोमीटर बाद एक सिस्टम लगा रखा है ज्यादा तर ये फ्रन्ट लाइन से 7 किलोमीटर दूर इस्थित होती है इससे इलेक्ट्रोनिक वार्फेर अच्छे से काम करता है इलेक्ट्रोनिक वार्फेर सिस्टम को अगर आसानी से समझना है तो इसका मतलब ये है कि ये किसी भी तरह के electronic हमलों को निश्क्रिय करने का एक सिस्टम है ड्रोन इसके radar सिस्टम में आते हुए खुद ही नश्ट हो जाएगा इसी सिस्टम के तहट योक्रेन भी रूस के ड्रोन को नश्ट करने का दावा कर रहा है लेकिन दोनों देशों पर हजारों ड्रोन मारे जाने का असर ना के बराबर हो रहा है रूस को इरान से कामिकाजे ड्रोन की सप्लाई हो रही है तो योक्रेन खुद भी सोवियत काल के ड्रोन मोडिफाई कर उसका इस्तिमाल कर रहा है और बाकी जरूरत की पूर्ती नाटो कर रहा है. यही कारण है, कि उक्रेन को इसे खाज कोई फर्क नहीं पड़ा. Не всі з них діють на території держави террориста, деякі в інших країнах, але глобальний тиск отримують всі. Крок за кроком ми зберемо повні дані про всіх, хто працює на агресію. लंबे युद्धों में अकसर होता है कि देश भारी भरकम हथ्यारों का खर्च लंबे वक्त तक नहीं उठा पाते हैं. और धीरे धीरे युद्ध के हथ्यार बदल जाते हैं. रूस योक्रेन युद्ध के दौरान दिया ही हो रहा है. पुतिन कम खर्च का ड्रोन इस्तेमाल कर रहे हैं. और जैलन्सकी के मिसाइले इन ड्रोन्स को मारने में खर्च कर वा रहे हैं. सवाल है कि जैलन्सकी के पास ऐसे हमलों का हल क्या है? इसकी डीटेल आपको दिखाएंगे कि कैसे रूस की लो बजट वार का जवाब जैलन्सकी भी लो बजट वार से दे रहे हैं. लेकिन उसके पहले कियू में तैनात सुरक्षा सिस्टम जो अब तक रूस से राजधानी को बचाए हो है. उसकी डीटेल देख लीजे. कीउ में इस वक्त दुनिया का सबसे अड्वान्स एयर डिफेंस सिस्टम में से एग पैटरियट डिफेंस सिस्टम तैनात है. योक्रेन के इसी पैटरियट से रूस की हाइपरसोनिक गिंजल मिसाइل को मारने का दावा भी किया गया है. इसके साथ ही कियू में इस्रेल भी एक अचूक जैसा समझा जाने वाला एर डिफेंस सिस्टम तैनात कर रहा है शर्मनी का आईरस्टी, पैट्रियट से पहले कियू में तैनात अमेरिका का हॉक डिफेंस सिस्टम सोवियत काल का S-300, पक M-1 मीडियम रेंज एंटी एर मिसाइल इन एंटी एर डिफेंस सिस्टम में से कुछ 90 परसंट तर ग्रोन या मिसाइल हमलों को रोकने में सक्षम है कोई 80 परसंट, लेकिन नितनात है है कि योगरेन इस वक्त खुद को बहुत महफूस कर चुका है जाहिरे, जैलन्सकी ने रूस के ड्रोन और मिसाइलों के काट में काल लिए जैलन्सकी इन ही हत्यारों के भरोसे रूस पर काउंटर अटैक की तैयारी कर रहे है जो शुरू भी हो चुका है, योगरेन रूस की सीमा के भीतर घुसकर हमले कर रहा है योगरेन की सेना के ड्रोन ने डुजबा तेल पाइपलाईन पर हमला किया ये पाइपलाईन विश्चो की सबसे चौड़ी और लंबी पाइपलाईनों में से एक है इस पाइपलाईन से साइबेरिया से योड़ोप के लिए कच्चय तेल की आप्मूर्ती होती है सोवियत संग के समय कि इस पाइपलाइन से रोजाना 20 लाख पैरल से ज़्यादा तेल की सप्लाई की जा सकती है जिस थान पर पाइपलाइन पर हमला हुआ वहां से योक्रेन सीमा करेब 500 किलोमेटर दूर है जोक्रेन रूस के भीतर हमलों के जिम्मेदारी स्विकार नहीं करता है लेकिन पश्यमी मीडिया के रिपोर्ट्स के मताबिक पुतिन के क्रेमलिन आवास के नस्दीक तक योक्रेन ने हमलावर ड्रोन को भेजा था जिसे रूसी सुरक्षा एजेंसियों ने मार गिराया था रूस के रक्षा मंत्राले के मताबिक हाल के देनों में योक्रेन के और से ड्रोन हमलों में तेजी आई है 24 घंटों में योक्रेन के 12 ड्रोन मार गिराये गए हैं और दो स्टॉम शेडो क्रूज मिसाइल आकाश में ही नश्ट कर दी गई है। रूज जितना चाहे जेलन्सकी के हत्यारों को नश्ट करे। नाटो और अमेरिका से हत्यारों की बरसाथ जेलन्सकी को छुपने नहीं देगी। अमेरिका ने इसी महीने ऐलान किया है कि वो योकरेन को 10,000 करोड का बैकेज देने जा रहा है। ये पैकेज योकरेन के एर डिफेंस सिस्टम को और पुखता करने के लिए इस्तिमाल किया जाएगा। पोतिन की यही चिंता है जो बढ़ती ही जा रही है। लहाज़ा पोतिन नई रणमी भी बरकाम कर रहे हैं। एक तो कम पैसे वाला ड्रोन का इस्तिमाल और दूसरा युद्ध के बीच सैनिकों का पुनर गठन कर उने थोड़ी सी महलत दे कर फिर से मोर्चे पर लगाना। योपेन के रक्षा मंत्राले ने कहा है कि रूस की सेना कपजे वाले जापरजिया परमाणू सैंत्र के नजदीक का माहौल खराब कर रही है। पुतिन को जीत हासिल करनी है तो रणमी भी बदलनी ही होगी और जैलन्सकी को अगर हार नहीं देखनी होगी तो काउंटर अटैक करना ही होगा। झाहिए झाहिए जाए जाए चर्ण टाले फुतिन को जीत है ओूसित को जीत है कि तोुतिन को दो जीत है झाहिए वाले पले दीीज़ करनी होगी kaillem